दोस्तों, इन दिनों सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे दबंग खान को लेकर कितनी नेगेटिव खबरें फैलाई जा रही हैं ये तो आप लगातार देख रहे होंगे, लेकिन आज मैं आपके सामने दबंग खान से जुड़ा हुआ एक ऐसा उपलब्धि लेकर आने वाला हूं जिसे सुनने के बाद आप भी दबंग खान को लेकर ये कहने पर मजबूर हो जाओगे कि भैया इन दिनों बॉलीवुड में अगर कोई सबसे बड़ा SUPERSTAR है तो वो दबंग खान ही है। यानी कि भैया दबंग खान ही इन दिनों बॉलीवुड के किंग खान है, यानी कि भैया दबंग खान ही बॉलीवुड के गारंटी कुमार है, यानी कि भैया दबंग खान ही इन दिनों बॉलीवुड के सदी के महानायक हैं। तो दोस्तों, मैं ये बातें क्यों कह रहा हूं, आपको इस न्यूज को सुनना चाहिए और उसके बाद आपको खुद से तय करना चाहिए कि भैया जो बातें मैंने दबंग खान को लेकर कही है वो सही है कि नहीं। तो दोस्तों, क्या है ये खबर, चलिए मैं आपको बताता हूं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपके लिए लेकर आया हूं और एक खास रिपोर्ट जो कि जुड़ी हुई है बॉलीवुड के रियल मेगा स्टार यानी कि दबंग खान Salman Khan से। तो दोस्तों, इन दिनों Salman Khan को लेकर एक ऐसी खबर सामने आई है जिसे सुनने के बाद मैं भी अचंभित हो गया कि भैया दबंग खान ने तो आज तक के सभी SUPERSTAR को पीछे कर दिया है भैया बॉक्स ऑफिस पर कमाई के मामले में। यानी कि भैया बॉक्स ऑफिस की तरफ से हाल फिलहाल में ही एक रिपोर्ट जारी की गई थी 1947 से लेकर 2020 तक की। यानी कि भैया इस लिस्ट में बॉलीवुड के उन सभी सुपरस्टार्स के नाम को सामने रखा गया है जिन्होंने इस दौरान बॉक्स ऑफिस पर धमाकेदार कलेक्शन करके हमारी बॉलीवुड को इतनी बड़ी इंडस्ट्री बना दिए पूरे वर्ल्ड में। तो दोस्तों, यूं तो हमारे सामने में जो लिस्ट आई थी वो टॉप 10 की थी, लेकिन भैया आज मैं बात करूंगा केवल उन 4 कलाकारों की जो कि भैया इस लिस्ट में टॉप 4 में अपना नाम अंकित करने में कामयाब हुए हैं। और दोस्तों, यहां पर जो सबसे अचंभित करने वाली बात है वो ये है कि भैया इस लिस्ट में सदी के महानायक बॉलीवुड के मिस्टर परफेक्ट, उसके बाद बॉलीवुड के ट्रेजेडी किंग को पीछे करते हुए दबंग खान ने भैया नंबर 1 का पोजीशन अपने नाम किया है। तो चलिए एक एक करके मैं उन सभी कलाकारों के नाम आपके सामने रखता हूं जिनको पीछे किया है इस लिस्ट में दबंग खान ने। तो दोस्तों, इस लिस्ट में जो नंबर 4 पे हैं वो है सदी के महानायक यानी कि अमिताभ बच्चन। यानी कि भैया अमिताभ बच्चन को लेकर बॉक्स ऑफिस की तरफ से यह जानकारी दी गई कि भैया उन्होंने अपनी पूरी फिल्मी कैरियर में 6 ऐसी फिल्में दी जिन्होंने बॉक्स ऑफिस पर धमाकेदार कलेक्शन करते हुए उनको नंबर 4 के पोजीशन पर काबिज करवाया। तो दोस्तों, ये 6 फिल्में कौन कौन सी थी, चलिए एक एक करके मैं उनका नाम आपके सामने रखता हूं। तो दोस्तों इस लिस्ट में जो सबसे पहला नाम है वो है रोटी कपड़ा और मकान का। उसके बाद इस लिस्ट में जो दूसरा नाम है वो है शोले का। उसके बाद इस लिस्ट में जो तीसरा नाम है वो है अमर अकबर एंथोनी का। उसके बाद इस लिस्ट में जो चौथा नाम है वो है मुकद्दर का सिकंदर का। और इस लिस्ट में जो पांचवा नाम है वो है सुहाग का। और अंत में इस लिस्ट में जो छठा नाम है वो है कुली का। लेकिन भैया यहां पर अगर आप इन 6 फिल्मों को देखोगे, लेकिन यहां पर इन 6 फिल्मों के लिए मैं एक बात जरूर कहूंगा कि भैया ये सारी की सारी जो फिल्में हैं इसमें अमिताभ बच्चन सोलो हीरो नहीं थे। यानी कि भैया इन सभी फिल्मों में कोई ना कोई दूसरा कलाकार उनके साथ था और उसने भी उस फिल्म में बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस किया था, जिसकी वजह से ये फिल्में बॉक्स ऑफिस पर बहुत बड़ी बड़ी हिट फिल्में साबित हुई थी। यानी कि यहां पर अकेले अमिताभ बच्चन को इन 6 फिल्मों के लिए क्रेडिट नहीं दिया जा सकता है। लेकिन भैया ये सारी की सारी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर धमाकेदार कलेक्शन की थी, जिसकी वजह से अमिताभ बच्चन को नंबर 4 के पोजीशन पर काबिज करवाया गया बॉक्स ऑफिस की तरफ से। तो दोस्तों ये तो बात हो गई नंबर 4 की। अब चलिए हम लोग बात करेंगे नंबर 5 की। तो दोस्तों नंबर 5 पे जो कलाकार हैं वो है बॉलीवुड के मिस्टर परफेक्ट यानी कि Aamir Khan. तो दोस्तों Aamir Khan को लेकर जो बॉक्स ऑफिस की तरफ से रिपोर्ट सामने आई उसमें यह बात बताई गई कि भैया उन्होंने अपनी पूरी फिल्मी कैरियर में 7 बेहतरीन फिल्में बॉक्स ऑफिस पर दी, जिसकी वजह से उनको नंबर 3 के पोजीशन पर स्थान मिला है। तो भैया वो 7 फिल्में कौन सी हैं, चलिए मैं एक एक करके उनका नाम पहले मैं आपको बता देता हूं। तो दोस्तों इस लिस्ट में जो पहला नाम है वो है दिल का। इसके बाद में इस लिस्ट में जो दूसरा नाम है वो है राजा हिंदुस्तानी का। इसके बाद में इस लिस्ट में जो तीसरा नाम है वो है गजनी का। उसके बाद इस लिस्ट में जो चौथा नाम है वो है थ्री इडियट्स का। इसके बाद में इस लिस्ट में जो पांचवा नाम है वो है पीके का। इसके बाद में इस लिस्ट में जो छठा नाम है वो है धूम 3 का। और अंत में इस लिस्ट में जो सातवां नाम है वो है दंगल का। और यहां पर भैया Aamir Khan को लेकर एक बात मैं जरूर कहूंगा कि भैया ये सातों फिल्मों में Aamir Khan ने सोलो परफॉर्मेंस की वजह से इन फिल्मों को बॉक्स ऑफिस पर हिट कराया। यानी कि भैया Aamir Khan ने यहां पर एक बात तो साबित की थी अपने परफॉर्मेंस की वजह से कि भैया ये फिल्में बॉक्स ऑफिस पर इसलिए हिट हुई कि भैया Aamir Khan ने इन फिल्मों में अपने दमदार परफॉर्मेंस की वजह से लोगों का दिल जीता। यानी कि भैया सदी के महानायक को सोलो परफॉर्मेंस की वजह से पीछे कर गए Aamir Khan. यानी कि भैया Aamir Khan को इसी वजह से इस लिस्ट में तीसरा स्थान मिला। अब चलिए हम लोग बात करेंगे नंबर 2 की पोजीशन की। तो दोस्तों नंबर 2 पे जो कलाकार हैं वो बॉलीवुड के सबसे बड़े कलाकारों में से एक है। यानी भैया इनसे बड़ा कलाकार अभी तक बॉलीवुड में कोई दूसरा पैदा नहीं हुआ है। यानी कि भैया मैं बात कर रहा हूं ट्रेजेडी किंग यानी कि दिलीप कुमार साहब की। तो दोस्तों यहां पर दिलीप कुमार साहब को लेकर बॉक्स ऑफिस की तरफ से यह जानकारी सामने रखी गई कि भैया उन्होंने अपने पूरी फिल्मी करियर में 9 बेहतरीन फिल्में दी। तो भैया चलिए सबसे पहले मैं उन 9 फिल्मों के नाम आपके सामने रख देता हूं। तो दोस्तों इस लिस्ट में जो पहला नाम है वो है जुगनू का। इस लिस्ट में जो दूसरा नाम है वो है शहीद का। इस लिस्ट में जो तीसरा नाम है वो है आन का। इस लिस्ट में जो चौथा नाम है वो है मधुमती का। इस लिस्ट में जो पांचवा नाम है वो है मुगले आजम का। इस लिस्ट में जो छठा नाम है वो है गंगा जमुना का। इस लिस्ट में जो सातवां नाम है वो है क्रांति का। इस लिस्ट में जो आठवां नाम है वो है विधाता का। और इस लिस्ट में जो आखिरी नाम है यानी कि 9वें पोजीशन पे जो फिल्म है वो है कर्मा का। यानी कि भैया इन सभी फिल्मों में अगर हम लोग बात करें तो भैया दिलीप कुमार ने जो परफॉर्मेंस किया था वो आउट ऑफ the box था। और ये फिल्में बॉक्स ऑफिस पर इसलिए इतनी बड़ी हिट साबित हुई थी कि भैया इन फिल्मों में दिलीप कुमार ने बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस किया था। और भैया इन्हीं 9 फिल्मों की वजह से दिलीप कुमार को नंबर 2 के पोजीशन पर स्थान मिला है बॉक्स ऑफिस के इस रिपोर्ट के माध्यम से। और भाई अंत में इन सभी तीनों दिग्गज कलाकारों को पीछे करते हुए नंबर 1 के पोजीशन पर काबिज हो चुके हैं बॉलीवुड के दबंग खान यानी कि Salman Khan. यानी कि भैया Salman Khan ने बॉलीवुड के अब तक के सभी SUPERSTAR को पीछे करते हुए ये नाम अपने नाम अंकित कर लिया कि भैया उनसे बड़ा SUPERSTAR Box Office पर कोई दूसरा हो ही नहीं सकता है। यानी कि भैया उन्होंने अपनी पूरी फिल्मी कैरियर में 10 बड़ी हिट फिल्में देकर यह पोजीशन अपने नाम किया है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं उन 10 फिल्मों के बारे में आपको बता देता हूं जिसके बारे में Box Office की तरफ से यह जानकारी दी गई है। तो दोस्तों इस लिस्ट में जो पहला नाम है वो है मैंने प्यार किया क्या। उसके बाद इस लिस्ट में जो दूसरा नाम है वो है साजन का। उसके बाद इस लिस्ट में जो तीसरा नाम है वो है हम आपके हैं कौन का। उसके बाद इस लिस्ट में जो चौथा नाम है वो है नो एंट्री का। उसके बाद इस लिस्ट में जो पांचवा नाम है वो है दबंग का। उसके बाद इस लिस्ट में जो छठा नाम है वो है बॉडीगार्ड का। उसके बाद इस लिस्ट में जो सातवां नाम है वो है एक था टाइगर का। उसके बाद इस लिस्ट में जो आठवां नाम है वो है सुल्तान का। उसके बाद इस लिस्ट में जो नौवां नाम है वो है बजरंगी भाईजान का। और अंत में भाई इस लिस्ट में जो 10वां नाम है वो था टाइगर जिंदा है का। यानी कि भैया इन 10 बेहतरीन फिल्मों की मदद से Salman Khan ने यह बात साबित कर दी है कि भैया 1947 से लेकर 2020 में इनसे बड़ा SUPERSTAR बॉलीवुड में और कोई दूसरा है ही नहीं। यानी कि भैया Salman Khan के सामने इन दिनों के जितने भी बड़े SUPERSTAR हैं, यानी कि Shahrukh Khan, Ajay Devgan, Salman Khan, ऋतिक रोशन, Ranbir Kapoor, Ranveer singh, ये सारे के सारे स्टार फीके हुए हैं इस रिकॉर्ड के सामने। तो दोस्तों आप अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा कि भैया आपको क्या कोई दूसरा SUPERSTAR ऐसा नजर आ रहा है जो कि भैया Salman Khan के इस रिकॉर्ड को तोड़ पाएगा। अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल ViralNewsJunction को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।